नमस्कार किसान साथियों, Real Kisan चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान साथियों, आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो फंगीसाइड के बारे में बताने जा रहा हूँ। आजकल आपने देखा होगा कि सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है फंगीसाइड और पेस्टिसाइड। दो ही बीमारियों में ये कंपनियाँ पैसा कमा रही हैं। तो आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो आप जैविक और बिल्कुल देसी तरीके से और फ्री में किस तरीके से आप अपने खेत से फंगस हटा सकते हैं, वो फंगीसाइड आपको मैं बताने का फार्मूला दूंगा। और किसान साथियों, अगर फंगस आपके खेत में लगती है तो उसका जो है पूरा पूरा असर आपकी फसल पे पड़ेगा, आपकी उपज घटेगी। और खड़ी फसल में फंगस ऐसी कई बार होता है कि खड़ी फसल पंद्रह दिन में आपकी समाप्त हो जाती है। जब आपका कमाने का समय आता है उस समय आपके हाथ नहीं लगती। क्यों? कहीं जड़ गलन लग जाएगा, कहीं जड़ में फिजोरियम बेल्ट है, निमाटोड है, एक हज़ार बीमारियां आजकल पैदा हो गई हैं, क्योंकि रासायनिक खेती हमेशा खतरनाक ही खेती है। तो जो किसान भाई ज़्यादा से ज़्यादा रसायन का यूज करते हैं उनको फंगस की और इसकी कीड़े की, ये दो पेस्टिसाइड की ज़रूरत पड़ती पड़ती है। तो किसान साथियों, आज मैं आपको बिल्कुल देसी तरीके से और जो आपके खेतों में आपके पास में उपलब्ध होगा, भारतवर्ष में ये हर जगह उगता है, हर खेत में, खलिहान में, मेड़ों पे, रेतीली ज़मीन में, जहाँ भी बंजर भूमि सी मिलती है वहाँ ये उगाता है, आपके चारों तरफ मिल जाएगा। क्यों? आज की डेट में जो सबसे ज़्यादा किसानों का खर्चा है वो पेस्टिसाइड प्लस फंगीसाइड। आप किसी भी कंपनी का बायोडाटा उठा के देख लो, या तो वो बड़े पैमाने पे कीटनाशक को बेच रही है या फंगीसाइड पे बेच रही है। तीसरे में नंबर आता है ग्रोथ प्रमोटर। पूरा व्यवसाय जो खड़ा है इन रासायनिक कंपनियों का, वो तीन ही प्रोडक्टों पे यारो खड़ा है। नंबर एक कीटनाशक, नंबर दो फंगस और नंबर तीन ग्रोथ प्रमोटर। वो ग्रोथ प्रमोटर कैसा होता है? अगर रासायनिक खेती करके किसान मालामाल हो गए होते तो दोस्तों मेरा आप यकीन कीजिए पूरा इंडिया का किसान लखपति हो चुका होता। लेकिन जब दुकानदारों का बिल बनता है और खेत से जब प्रोडक्शन उठाते हैं तो हमारा हिसाब बैठता बिल्कुल जीरो, कुछ भी नहीं मिलता। फसल हमारी अच्छी चलती है, लेकिन जब हम लास्ट में उसका खर्चा जोड़ते हैं तो हमें मिलता है बिल्कुल जीरो। तो किसान साथियों, आइए चलते हैं, आपको मैं दिखाता हूँ कि वो पौधा कौन सा है और उसको हमें यूज किस तरीके से करना है। तो मैं उस पौधे के पास आपको ले चलता हूँ और उसको मैं दिखाता हूँ किस तरीके से आपको इसका यूज करना है।
तो इसी तरीके से आप जो है देसी खेती के लिए, देसी खेती में क्या है, थोड़ा टाइम तो लगता है, लेकिन उसमें बचत बहुत है। तो किसान साथियों, मैं आपको देखो ये पौधा दिखा रहा हूँ, ये आप पौधा देखिए, ये पौधा जो है हमारे क्षेत्र में इसको हम अकौआ भी बोलते हैं, मदार भी बोल लेते हैं, आकड़ा भी बोल लेते हैं। ये आपको हर जगह उपलब्ध हो जाएगा। ये हर जगह इतनी बड़ी तादाद में मिलता है कि आपको ऐसी कोई बड़ी समस्या नहीं होने वाली है कि ये मिलेगा नहीं कहीं। तो अब इसका उपयोग कैसे करना है? तो किसान साथियों, इसको आप 100-200 किलो इकट्ठा कर लीजिए। इसको आपने 100-200 किलो इकट्ठा कर लिया और इकट्ठा करने के बाद जब आप खेत की तैयारी करते हो उस समय इसको जो चारा काटने वाली मशीन होती है उसे आप छोटा-छोटा बारीक काट लीजिए और बारीक काटने के बाद आप इसको अपने खेत में पूरा बखेर दीजिए। जुताई के टाइम जब आप जुताई करेंगे तो उस टाइम इसको बखेर देंगे, ऊपर से इसकी जुताई हो जाएगी तो ये मिट्टी के अंदर चला जाएगा। जब ये मिट्टी के अंदर चला जाएगा और अंदर सड़ेगा जाके, तो ये 50% आपकी फंगस तो मिट्टी की ही ख़त्म कर देगा पहली साल में ही। अगर इसका प्रयोग आप 2-3 फसलों में करते हो कंटिन्यू, तो आपकी फंगस जड़ से ख़त्म हो जाए किसी भी प्रकार का, नहीं तो आपको कोई जड़ गलन का रोग आएगा, नहीं निमाटोड आएगा, नहीं ये फिजोरियम बिल्ट आएगी, नहीं पिथियम बिल्ट आएगी, ये कोई बिल्ट ही नहीं आएगी। जिस तरीके से हम ट्राइकोडर्मा का यूज़ करते हैं ज़मीन में, उसी तरीके से आप इसको बिल्कुल फ्री में, ये आपको कहीं भी मिल जाएगा। 100-200 किलो कोई बड़ी क्वांटिटी नहीं है। अब रही बात, ये तो ज़मीन के सुधार की बात हो गई। अब दूसरी बात इसकी आती है कि मुझे खड़ी फसल है, अब उसमें यूज कैसे करें। तो किसान भाइयों, उसका यूज ऐसे करें आप कि ये जो आप देख रहे हो ये पत्ते, ये पत्तों को आप तोड़ लीजिए और तोड़ने के बाद इनको आप धूप में सुखा लीजिए और सुखाने के बाद आप इसका किसी मिक्सी वगैरह में इसका पाउडर बना लें, बारीक पाउडर। इतना बारीक पाउडर बना लें जैसे फंगीसाइड आप डालते होगे तो आप देखते होगे कितना बारीक पाउडर होता है वो, उसी तरीके से इसको आप पाउडर बना लें। अब पाउडर बनाने के बाद ढाई सौ से तीन सौ ग्राम प्रति एकड़ की दर से आप इसका स्प्रे कर दें। अगर आपके पास ज़्यादा क्वांटिटी में हो जाता है ये, तो जब आप सिंचाई देते हैं और सिंचाई देने के बाद जब हमारा खेत में नमी होती है भरपूर मात्रा में, उस टाइम आप इसको पूरे खेत में बखेर दीजिए, तब भी ये 25-30% आपकी फंगस को ख़त्म कर देगा। ये बिल्कुल आजमाया हुआ फार्मूला है किसान साथियों। तो ये बिल्कुल फ्री का हो गया। अब हमें देना है स्प्रे।
अब हमें इसको स्प्रे भी देना है खड़ी फसल में, क्यों खड़ी फसल में चलो हमने ज़मीन में बखेर दिया, लेकिन जो पत्तों पे फंगस आ रखी है तो उसको हम कैसे मिटाएँ। तो भाइयों, आप ये एक चीज़ याद रख लेना, जो जैविक खेती का फार्मूला होता है वो कभी भी बीमारी का इंतज़ार नहीं करता कि आपके फसल में जब बीमारी लगे आप तभी स्प्रे कीजिए, ऐसा नहीं है। जैविक स्प्रे और जैविक खेती के सिद्धांत हैं कि बीमारी हो या न हो, आपको एक शेड्यूल बना लेना है और उस शेड्यूल के अंदर, उस शेड्यूल के अंदर किसान भाइयों आपको वो इस्तेमाल करना है। आपको ये रहा नहीं तकनी है कि जब आपके खेत में बीमारी आ गई है तब आप इसको यूज करेंगे। अगर बीमारी आ गई है तो जल्दी से कंट्रोल नहीं होती है, उसके लिए फिर आपको ये पेस्टिसाइड रासायनिक खेती का सहारा लेना पड़ता है। तो इसलिए मेरा आपसे सुझाव यही है कि आप बीमारी का इंतज़ार न करें। बीमारी से पहले ही आप एक शेड्यूल बना लो कि मुझे 20 दिन में ये देना है, 30 दिन में ये देना है, 40 दिन में ये देना है, 60 दिन में ये देना, 90 दिन में ये देना। एक शेड्यूल से आप करो, आप देखो जैविक खेती में आप मुनाफा ही मुनाफा कमाओगे। तो अब इसका स्प्रे की बात आती है। तो अब किसान साथियों इसकी स्प्रे के लिए क्या करेंगे कि हम ये इनके पत्तों को तोड़ लेंगे। ये पत्ते तोड़ लिए हमने, पत्ते हमें लेने हैं पाँच सात किलो आप पत्ते ले लो, ठीक है, पाँच सात किलो आपने ये पत्ते ले लिए। अब इन पत्तों को आप मिक्सी वगैरह में बहुत बारीक पीस लो, मिक्सी में पीस लो या किसी चीज़ से इसको आप पीस लो बहुत अच्छे से। और पीसने के बाद इसको आप, अगर आपके पास वेस्ट डीकमपौजर है तो आप इसको वेस्ट डीकमपौजर में डाल दें पाँच छः दिन के लिए, सात दिन डाल दें, सात दिन में ये कंप्लीट हो जाएगा। और जो भी मटेरियल बचा हुआ है, ठीक है, आपने ये सात किलो ये ले लिया, उसमें जितने में ये डूब सके मिक्सिंग के हिसाब से, ऐसा नहीं इसमें दस बीस लीटर का, जितना मिक्स हो सके उतना आप वेस्ट डीकमपौजर ले लीजिए। और वेस्ट डीकमपौजर लेने के बाद इसको आप इसमें सात दिन के लिए डालिए। सात दिन बाद प्रति लीटर जो टंकी होती है हमारी पंद्रह लीटर की, उसमें आप डेढ़ से दो लीटर इसको मिक्स करके आप स्प्रे कर दो। किसी भी किसान भाई के पास अगर वेस्ट डीकमपौजर नहीं है तो वो किसान भाई इसको उबाल ले। ये पाँच सात किलो पत्ते ले लिए, पाँच सात किलो पत्तों को लेने के बाद बारीक बारीक इसको काट के, और काटने के बाद इसको किसी कढ़ाई वगैरह में इसको उबाल लें। उबालने के बाद जो पानी बचा है उसमें, अब जो ये इसका जो रस बचा है उस रस को निकाल के एक लीटर पर टंकी, इसकी डोज साथियों थोड़ी कम होती है, क्योंकि आपने उबाला है ये डायरेक्ट। वेस्ट डिकम्पोजर में थोड़ी सी मात्रा बढ़ा देते हैं। तो इसको आपको पर लीटर उबाले हुए को एक लीटर ये लेना है, बाकी का आपको टंकी में पानी ले लेना है और इसका स्प्रे कर देना है। आप देखोगे कि आपकी खेत में फंगस का कोई अटैक ही नहीं होगा। तो किसान साथियों, अगर हमारा वीडियो ये पसंद आया हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों इसको सब्सक्राइब कीजिए, क्यों मैं वो जानकारी देता हूँ जो पहले रिसर्च कर लेता हूँ और अपनी खेती पे यूज करता हूँ, या किसी किसान भाई ने अपने खेत में यूज किया है तो मैं उसको देखने के बाद ही आपको कोई रिकमेंडेड या सलाह देता हूँ। तो किसान भाइयों, अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारा मनोबल बढ़ा रहे और आपको इसी तरीके से आगे मैं जानकारियाँ देता रहूँ। तो नमस्कार किसान भाइयों, धन्यवाद।